नमस्कार दोस्तों, आए दिन बढ़ती महंगाई के बीच मोदी सरकार ने देश की जनता को इन त्योहारों के मौसम में बेहद अच्छी खुशखबरी सुनाई है। बता दें कि मोदी सरकार ने ये खुशखबरी LPG सिलेंडर की कीमतों को लेकर सुनाया है। ऐसे में अब अगर बात करें पूरे खबर की तो केंद्र की मोदी सरकार ने देश की जनता को राहत देते हुए घरेलू LPG सिलेंडर की कीमतों में बड़ी कटौती की है। वहीं जानकारी के मुताबिक LPG सिलेंडर की कीमतों में तकरीबन दो सौ रुपये की कटौती की गई है। बता दें कि घरेलू LPG सिलेंडर की कीमतों में इस कटौती को एक तौर पर केंद्र सरकार की तरफ से रक्षाबंधन से पहले देश की सभी महिलाओं के लिए एक खास तोहफा के रूप में देखा गया है। बता दें कि घरेलू LPG सिलेंडर की कीमतों में इस कटौती के अलावा सरकार ने दो सौ रुपये की अतिरिक्त छूट उज्ज्वला योजना के तहत आने वाले लाभार्थियों को भी दिया है। दरअसल उज्ज्वला योजना के तहत आने वाले सभी लाभार्थियों को सरकार की ओर से दो सौ रुपये की छूट पहले से दी जा रही थी, मगर इसे बढ़ाकर अब चार सौ रुपये कर दिया गया है। ऐसे में अब नई दिल्ली में चौदह दशमलव दो किलोग्राम वाले LPG सिलेंडर की कीमत जो पहले एक हजार एक सौ तीन रुपये थी, अब कम होकर नौ सौ तीन रुपये हो जाएगी। इसके अलावा मुंबई में अब तक जो LPG एक हजार एक सौ दो रुपये की थी, अब घटकर नौ सौ दो रुपये हो जाएगी। इसके साथ ही उज्ज्वला लाभार्थियों के लिए प्रति सिलेंडर दो सौ रुपये की अतिरिक्त सब्सिडी देने का भी ऐलान किया गया है, जिसके बाद अब उज्ज्वला योजना के तहत मिलने वाले सिलेंडर की कीमत सात सौ तीन रुपये हो जाएगी। सरकार के इस निर्णय की घोषणा करते हुए सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि इस कदम का उद्देश्य परिवारों को राहत प्रदान करना है। बता दें कि इससे पहले एक अगस्त को देश की तेल कंपनियों ने कमर्शियल LPG सिलेंडर के कीमतों को सौ रुपये कम किया था। हालांकि उस वक्त घरेलू LPG gas cylinder की कीमतों में कोई बदलाव देखने को नहीं मिला था। बता दें कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के कहे अनुसार सरकार अतिरिक्त पचहत्तर लाख उज्ज्वला कनेक्शन प्रदान करेगी, जिससे कुल प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों की संख्या दस दशमलव पैंतीस करोड़ हो जाएगी। बता दें कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना दो हज़ार सोलह में प्रधानमंत्री Narendra Modi द्वारा शुरू की गई थी। इस सरकारी योजना में मूल रूप से गरीबी रेखा से नीचे की महिलाओं को मुफ्त LPG कनेक्शन दिया जाता है। जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना की शुरुआत में पाँच करोड़ LPG कनेक्शन के वितरण की परिकल्पना की गई थी, जिसके बाद बाद में इस संख्या को बढ़ाते हुए मार्च दो हज़ार बीस तक आठ करोड़ महिलाओं को LPG कनेक्शन प्रदान करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। हालांकि ये लक्ष्य सात महीने पहले सितंबर दो हज़ार उन्नीस में हासिल किया गया था। बता दें कि इस योजना का मूल उद्देश्य गरीब महिलाओं को चूल्हे के धुएं से मुक्ति प्रदान करना है। वहीं इन सब के बाद आज एक बार फिर से gas cylinder के कीमतों में कटौती की गई है। मगर गौरतलब है कि आज ये कटौती केवल कमर्शियल LPG सिलेंडर की कीमत में की गई है। दरअसल सरकारी तेल कंपनियों ने एक सितंबर से कमर्शियल यूज वाले सिलेंडर की कीमतों में बदलाव किया है। ऐसे में इन सिलेंडरों के नए दरों पर गौर करें तो उन्नीस किलो वाले कमर्शियल यूज सिलेंडर की कीमत में एक सौ सत्तावन रुपये की कटौती की गई है। ऐसे में इस बदलाव के बाद अब देश की राजधानी नई दिल्ली में कमर्शियल LPG सिलेंडर की कीमत एक हजार पाँच सौ बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपये हो गई है। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले कीमतों में बढ़त के साथ चार जुलाई को कमर्शियल gas cylinder के दाम सत्रह सौ अस्सी रुपये तक पहुंच गए थे। मगर जैसा कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि मंगलवार को रसोई gas cylinder के दाम दो सौ रुपये घटा दिए गए हैं। ऐसे में सरकार के इस नए फैसले के बाद अब चौदह दशमलव दो किलोग्राम वाले LPG सिलेंडर की कीमतों में बड़े बदलाव हुए हैं।
अब अगर जानकारी के लिए सिलेंडर की कीमतों में इस बदलाव के बाद कुछ शहरों के commercial cylinder के कीमतों पर नजर डालें तो देश की राजधानी दिल्ली में commercial cylinder एक हजार छह सौ अस्सी रुपये से एक सौ सत्तावन रुपये घटकर अब एक हजार पाँच सौ बाईस दशमलव पाँच शून्य रुपये हो गया है। वहीं कोलकाता में एक हजार आठ सौ दो दशमलव पाँच शून्य वाला commercial cylinder घटकर अब सोलह सौ छत्तीस रुपये हो गया है। इसके अलावा मुंबई में commercial cylinder एक हजार छह सौ चालीस रुपये और पचास पैसे से अब घटकर चौदह सौ बयासी रुपये हो गया है। वहीं अगर बात करें चेन्नई में कमर्शियल गैस सिलेंडरों की कीमत के बारे में तो चेन्नई में कमर्शियल gas cylinder एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच रुपये की कटौती के बाद अब एक हजार आठ सौ बावन रुपये और पचास पैसे की जगह एक हजार छह सौ पचानवे रुपये में मिलेगा। वहीं अब बात करें घरेलू LPG सिलेंडरों के कीमत के बारे में तो दिल्ली में घरेलू LPG Cylinder नौ सौ तीन रुपये का है। इसके अलावा कोलकाता में घरेलू LPG Cylinder नौ सौ उनतीस रुपये, मुंबई में नौ सौ दो रुपये और चेन्नई में नौ सौ अठारह रुपये और पचास पैसे है। बता दें कि सरकार ने 29 अगस्त की शाम घरेलू गैस सिलेंडरों की कीमत में दो सौ रुपये की कटौती का ऐलान किया था, जिसके बाद 30 अगस्त को नई दरें लागू की गई। ऐसे में अब अगर आप भी LPG प्राइस की अपडेटेड लिस्ट देखना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर जाकर LPG प्राइस के साथ साथ जेट फ्यूल, ऑटोगैस और केरोसिन जैसी चीजों के अपडेटेड रेट देख सकते हैं।